नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel RKM Study Centre पे। तो दोस्तों ये हमारा Jharkhand B.Ed entrance exam के लिए क्लास नंबर 14 है और आज के इस क्लास में हम लोग गर्भावस्था और शैशवावस्था के बारे में यहाँ पे डिटेल से जानने वाले हैं। I hope कि आपने इससे पहले वाले सभी क्लासेस को देख लिया होगा। अगर नहीं देखा है तो आप लोग प्लेलिस्ट में जाकर चेकआउट कर सकते हो और सभी क्लासेस आपको देखना जरूरी है क्योंकि एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्लासेस वो सब है, ठीक है। तो चलिए आज के क्लास में हम लोग क्या-क्या बात करने वाले हैं उसे हम लोग देखते हैं। दोस्तों सबसे पहले हम लोग यहाँ पे बात करेंगे कि गर्भावस्था एवं तीन इसके तीन चरणों के बारे में। गर्भावस्था का जो पहला चरण होता है उसे हम लोग बीजावस्था कहेंगे। उसके बाद दूसरा जो चरण होता है उसे हम लोग भ्रूणावस्था कहते हैं और तीसरा जो चरण होता है उसे हम लोग गर्भस्थ शिशु की अवस्था कहते हैं। तो इन तीनों के बारे में हम लोग जो है वो डिटेल से जानेंगे। उसके बाद हम लोग शैशवावस्था के बारे में जानेंगे और शैशवावस्था में भी हम लोग शारीरिक विकास, सामाजिक विकास, मानसिक विकास और संवेगात्मक विकास, इन सभी के बारे में डिटेल से जानने वाले हैं। क्लास जो है वो आज थोड़ा लंबा होने वाला है तो आप लोग जो है वो फिक्र मत कीजिएगा क्योंकि यहाँ पे जितने भी चीज़ हम आपको बताएंगे वो सारे आपके एग्जाम के लिए इम्पोर्टेंट है। और इसके बाद हम लोग जो है वो एक क्लास आपका बाल्यावस्था पर और एक क्लास किशोरावस्था पर लेकर हम लोग जो इस चैप्टर को यहीं पे ख़त्म करने वाले हैं, ठीक है। तो चलिए दोस्तों आज का क्लास स्टार्ट करते हैं और जानते हैं हम लोग गर्भावस्था के बारे में यहाँ से कौन-कौन सा प्रश्न आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है। तो सबसे पहले आप लोग को यहाँ पे ध्यान में रखना है गर्भावस्था किसे कहते हैं। तो गर्भधारण से जन्म तक का जो अवस्था होती है, जो समय होता है, उसे हम लोग गर्भावस्था कहते हैं। गर्भावस्था को तीन चरणों में बांटा गया है। एक होता है बीजावस्था, दूसरा होता है आपका भ्रूणावस्था और तीसरा होता है आपका गर्भस्थ शिशु की अवस्था। दोस्तों यहाँ पे आपको नाम में कंफ्यूजन हो सकता है, ये तीनों जो है वो आपका अलग-अलग नाम है लेकिन सेम चीज़ है, ठीक है। कहीं पे आपको भ्रूणिक लिखा, लिखा हुआ दिखाई देगा, कहीं पे आपको डिंबावस्था लिखा हुआ दिखाई देगा, लेकिन आपको यहाँ पे कंफ्यूज जो है वो नहीं होना है, इसलिए आपको जो है वो तीनों नाम को याद करते हुए चलना है, ठीक है। दूसरा जो अवस्था है वो आपका भ्रूणावस्था, जिसको भ्रूणीय या फिर पिंडावस्था भी कहा जाता है। और तीसरा अवस्था होता है गर्भस्थ शिशु की अवस्था। तो सबसे पहले आपको गर्भावस्था में इसके समय काल को पता होना चाहिए, समय काल के बारे में। दूसरा, इसको कितने चरण में बांटा गया है ये आपको पता होना चाहिए। अब हम लोग जानते हैं बीजावस्था किसे कहते हैं या कौन सी अवस्था होती है। तो यह अवस्था जीरो से दो सप्ताह तक रहती है। इस अवस्था में बालक की आकृति एक बीज के समान होती है, ठीक है। इसकी जो आ, समय होती है वो जीरो से आपका दो सप्ताह तक होता है और इस अवस्था में बालक की जो आकृति होती है, जो शेप होता है, वो एक बीज के समान, ठीक है, समान होती है।
एवं बालक युक्ता नामक अंडानुमा आकृति में प्रवेश करता है तथा योक नामक पदार्थ को बालक आहार के रूप में ग्रहण करता है। तो आपको यहाँ से पूछा जा सकता है कि बीजावस्था में बालक जो है वो कौन सा मतलब कि आहार के रूप में कौन सा पदार्थ को आहार के रूप में जो है वो ग्रहण करता है, तो योक नामक पदार्थ को, ठीक है, योक नामक पदार्थ को बालक आहार के रूप में ग्रहण करता है। लगभग पंद्रह दिन में योग एवं युक्ता समाप्त हो जाते हैं एवं बालक की भ्रूणावस्था प्रारंभ हो जाती है। ध्यान रहे, गर्भधारण के समय जिस गर्भित अंडाणु जिसे जायगोट भी कहते हैं, इसकी आकृति मात्र एक सुई के नोक के बराबर होती है। तो ये तो हमारा था जानकारी बीजावस्था के बारे में। दूसरा आता है भ्रूणावस्था। यह अवस्था दो सप्ताह से लेकर दूसरे माह के अंत तक रहती है। दो सप्ताह से लेकर दूसरे माह के अंत तक। तो सबसे इंपॉर्टेंट यहाँ पे आपको समय काल याद रखना है कि कौन सी अवस्था का समय काल क्या है, अर्थात आठ सप्ताह तक रहती है। इसमें शिशु का विकास सर्वाधिक तीव्र होता है और इसी अवस्था में शिशु की श्वसन नली की शाखाएं, फेफड़े, यकृत, अग्नाशय, थायराइड ग्रंथि, लार ग्रंथि आदि का निर्माण शुरू हो जाता है। इस अवस्था में तीन परतों के द्वारा बालक का शारीरिक निर्माण होता है। ठीक है, तो देखिए क्वेश्चन यहाँ से बन सकता है। सबसे पहला जो प्रश्न बन सकता है वो है आपका कि इसकी अवस्था का जो समय काल है वो क्या है, तो दो सप्ताह से लेकर दूसरे माह के अंत तक। ठीक है, दूसरा जो प्रश्न बन सकता है वो है आपका कि किस अवस्था में शिशु की श्वसन नली की शाखाएं या फिर फेफड़े या फिर यकृत या फिर अग्नाशय या फिर थायराइड ग्रंथि आदि का जो है वो निर्माण शुरू हो जाता है, तो आपका राइट आंसर हो जाएगा भ्रूणावस्था या फिर पिंडावस्था। ठीक है, तो ये तीनों नाम आपको यहाँ पे याद करते हुए चलना है। अब यहाँ पे देखिए, इस अवस्था में तीन परतों के द्वारा बालक का शारीरिक निर्माण होता है। एक जो परत है वो है आपका एक्टोडर्म। ठीक है, एक्टोडर्म, इसे बाहरी परत भी कहते हैं एवं इसके द्वारा त्वचा, बाल इत्यादि अंगों का निर्माण होता है। ठीक है, तो त्वचा, बाल इत्यादि अंगों का निर्माण किसके द्वारा होता है, कौन सी परत के द्वारा होता है, तो एक्टोडर्म के द्वारा। दूसरा जो परत है वो है आपका मीसोडर्म, इसके द्वारा बालक की मांसपेशियों का निर्माण होता है। ठीक है, मीसोडर्म के द्वारा बालक की मांसपेशियों का निर्माण होता है। तीसरा होता है एंडोडर्म, इसके द्वारा बालक का मस्तिष्क, हृदय आदि अंगों का निर्माण होता है। तो ये चीजें आपको यहाँ पे ध्यान में रखनी है। अब हम लोग जानते हैं तीसरे अवस्था के बारे में। ठीक है, गर्भावस्था का जो तीसरा चरण है जिसका नाम है गर्भस्थ शिशु की अवस्था, इसके बारे में हम लोग जानते हैं। यह अवस्था आठ सप्ताह से लेकर जन्म तक रहती है, अर्थात दो माह से नौ माह तक रहती है। तो सबसे पहला आपको समय काल यहाँ पे याद होना चाहिए कि गर्भस्थ शिशु की अवस्था का समय काल क्या है, तो दो माह से नौ माह तक रहती है।
ध्यान रहे, गर्भावस्था में शिशु को पीड़ा का अनुभव नहीं होता और उसका विकास सिर से पैर की ओर होता है। ये प्रश्न कई बार पूछा जा चुका है कि बालक जो है, शिशु का जो जन्म है या फिर शिशु का जो विकास है वो आपका किस से किस ओर होता है, तो सिर से पैर की ओर होता है। जन्म से पूर्व शिशु को गंध का अनुभव नहीं होता, लेकिन गर्भावस्था के तीसरे माह में शिशु की स्वाद इंद्रियां, मुख, नाक, कान, गला आदि का विकास प्रारंभ हो जाता है। गर्भावस्था की अवधि सामान्यतः 270 से 280 दिन या 9 माह या चंद्रमास होती है। धातव्य रहे, गर्भावस्था का समय कम से कम 180 दिन और अधिक से अधिक 300 दिन हो सकता है। ठीक है, तो ये चीज़ आपको यहाँ पे, ये आप इसे काट लीजिएगा और ज्ञात रहे ऐसे कर लीजिएगा, ठीक है, ताकि आपको समझने में आसानी हो। ज्ञात रहे कि गर्भावस्था का समय कम से कम 180 दिन और ज़्यादा से ज़्यादा 330 दिन हो सकता है। ठीक है, तो दोस्तों यहाँ पे हम लोगों ने क्या जाना, गर्भावस्था के बारे में जाना। जैसा मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया कि हम लोग सबसे पहले क्या करेंगे कि गर्भावस्था के बारे में जानेंगे, तो इन तीनों के बारे में हम लोगों ने पढ़ लिया। अब हम लोग जानते हैं शैशवावस्था के बारे में। ये आपका थोड़ा सा बड़ा टॉपिक है, ठीक है। अब शैशवावस्था के बारे में जानेंगे, उसके बाद हम लोग जो है वन बाय वन करके इनके विकास के बारे में जानेंगे, ठीक है। तो चलिए देखिए, सबसे पहले जानते हैं शैशवावस्था। शैशवावस्था का समय काल क्या है, तो जीरो से छः वर्ष, जीरो से लेकर छः वर्ष जो है वो आपका शैशवावस्था कहलाता है, राइट। जीरो से लेकर छः वर्ष यानी कि जन्म से लेकर छः वर्ष। जन्म से छः वर्ष की अवस्था शिशु अवस्था कहलाती है, या फिर इसे आप शैशवावस्था कह सकते हैं। यह बालक का निर्माणकारी काल होता है। इस अवस्था में उचित निर्देशन व निरीक्षण से भावी जीवन का उचित व उत्तम विकास किया जा सकता है। बीसवीं शताब्दी में शिशु पर सर्वाधिक अनुसंधान होने से क्रो एवं क्रो एक विद्वान का नाम था, ने बीसवीं शताब्दी को शिशु बालक की शताब्दी कहा है। तो ये आपको यहाँ से पूछा जा सकता है। सबसे पहला जो समय काल का प्रश्न है कि शैशवावस्था का समय काल क्या होता है, राइट। उसके बाद कि किसने, किस विद्वान ने बीसवीं शताब्दी को शिशु या बालक की शताब्दी कहा है, तो क्रो एवं क्रो यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाएगा। अब देखिए, शैशवावस्था को दो भागों में बांटा जाता है। दोस्तों कहीं-कहीं आपको शैशवावस्था को तीन भागों में बांटा जाता है तथा कहीं-कहीं आपको ये भी लिखा मिल सकता है कि शैशवावस्था को दो भागों में बांटा जाता है। जो पहला जो अवस्था होती है वो होती है आपका पूर्व शैशवावस्था, दूसरा होता है मध्य शैशवावस्था और तीसरा होता है आपका उत्तर शैशवावस्था, ठीक है। और जब तीन भागों में बांटा जाएगा तब आपका प्रत्येक अवस्था में दो-दो वर्ष शामिल किए जाते हैं। जैसे कि अगर पूर्व शैशवावस्था, अगर हम यहाँ पे इसे तीन भागों में बांट देते हैं, ठीक है, यहाँ पे हालांकि दो भाग में बांटा गया है लेकिन यहाँ पे हम इसको तीन भागों में बांटते हैं। सेकेंड नंबर में आपका हो जाएगा मध्य शैशवावस्था, और तीसरा में हो जाएगा यहाँ पे उत्तर शैशवावस्था, ठीक है। तो पूर्व शैशवावस्था में आपका जो आयु होगा वो आपका होगा जीरो से दो वर्ष। उसके बाद मध्य शैशवावस्था में आपका जो आयु होगा वो आपका दो से चार वर्ष, और आपका उत्तर शैशवावस्था में आयु होगा वो आप, होगा आपका चार से छः वर्ष। तो इस तरह जो है वो शैशवावस्था को बांटा जाता है, ठीक है। बाकी कहीं-कहीं आपको दो भाग में भी मिल जाएगा कि दो भागों में बांटा जाता है और इसी में आपका एक एक वर्ष जो है वो बढ़ा के लिख दिया जाता है, ठीक है। तो ये चीज़ें आपको ध्यान में रखना है। कहीं पे आपको दो दिखाई देगा, कहीं पे आपको तीन दिखाई देगा, तो आपको वहाँ पे जो है वो चिंतित नहीं होना है। अब जानते हैं शैशवावस्था की प्रमुख विशेषताएं क्या है। तो शैशवावस्था की प्रमुख विशेषताएं में एक है स्वार्थी व स्वकेंद्रित। स्वार्थी मतलब कि खुद के बारे में सोचना, खुद के ऊपर जो है वो केंद्रित करना, ठीक है। खुद के बारे में एक साधारण भाषा में समझ सकते हो कि स्वार्थी शैशवावस्था में बालक जो होता है, शिशु जो होता है वो स्वार्थी होता है। खिलौने की अवस्था होती है, आत्म प्रेम की भावना होती है, मूल प्रवृत्तियात्मक व्यवहार होता है, कल्पना जगत में विचरण होता है, आंतरिक चिंतन की अतार्किक चिंतन की अवस्था, यानी कि यहाँ पे कह सकते हैं कि ऐसा चिंतन जो कि इलॉजिकल हो, जिसका कोई भी लॉजिक नहीं हो, ठीक है, जो मन में आया वो किया, ठीक है। संस्कारों के विकास की आयु, उसके अलावा यहाँ पे जीवन के सबसे महत्वपूर्ण काल शैशवावस्था को कहा जाता है। नैतिकता का अभाव होता है आपका शैशव काल में, सीखने का आदर्श काल कह सकते हैं, भावी जीवन की आधारशिला आपका होता है शैशव काल। अनुकरण द्वारा सीखने की अवस्था होती है, क्षणिक संवेग की अवस्था होती है। इसके अलावा उत्तम शिक्षण विधियाँ जैसे कि किंडरगार्टन, खेल व मॉन्टेसरी विधि, ये सब आपका जो है वो शैशवावस्था के प्रमुख विशेषताएं हैं। तो बस आपको ये चीज़ें ध्यान में रखनी है, याद करने की यहाँ पे कोई भी ज़रूरत नहीं है, ठीक है। बस थोड़ा सा आपको समझ के चलना है कि शैशवावस्था की प्रमुख विशेषताएं क्या है कि इसमें जो शिशु होता है वो आपका स्वार्थ होता है, वो एक खिलौने की अवस्था होती है, आत्म प्रेम की भावना होती है, जो भी चिंतन होती है वो अतार्किक होती है, यानी कि बिना मतलब का कोई भी लॉजिक का होता है, ठीक है, बिना लॉजिक का होता है, संस्कार के विकास की आयु होती है, ठीक है। तो यही सब चीज़ें आपको यहाँ पे ध्यान में रखना है, ठीक है। और बाकी एक दो पॉइंट आपको ये सब इंपॉर्टेंट है। सीखने के, आ, सीखने का आदर्श काल किसे कहा जाता है, तो शैशवावस्था को। भावी जीवन की आधारशाला किसे कहा जाता है, तो शैशवावस्था को, ठीक है। तो ये सब चीज़ें आपको दोस्तों ध्यान में रखते हुए चलना है। अब हम लोग जानते हैं कि कुछ महत्वपूर्ण विद्वानों के द्वारा जो है वो शैशवावस्था को अपने शब्दों में जो है वो डिफाइन किया गया है, अपने शब्दों में जो है वो यहाँ पे कह सकते हैं कि परिभाषित किया गया है। पहला जो विद्वान है वो है फ्राइड के अनुसार, ठीक है। नाम आपको, ये आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये आपको याद करना ही करना है कि फ्राइड के अनुसार मनुष्य का जो कुछ, मनुष्य को जो कुछ बनना है वो चार पाँच वर्षों में बन पाता है, ठीक है। मनुष्य को जो कुछ बनना है वो चार पाँच वर्षों में बन जाता है।
ये चीज आपको ध्यान में रखना है। वैलेंटाइन के अनुसार शैशवावस्था सीखने का आदर्श काल है। पूछा जा सकता है कि शैशवावस्था सीखने का आदर्श काल है, ये किसने परिभाषा दिया, ठीक है, या फिर यह कथन किसका है, तो वैलेंटाइन का। गुड एनफ के अनुसार, गुड एनफ के अनुसार व्यक्ति का जितना भी मानसिक विकास होता है उसका आधा तीन वर्ष की आयु तक हो जाता है। गुड एनफ का कहना था कि व्यक्ति का जितना भी मानसिक विकास होता है उसका आधा जो है वो तीन वर्ष की आयु तक हो जाता है। नेक्स्ट है न्यूमैन के अनुसार। न्यूमैन का कहना है कि पाँच वर्ष तक की अवस्था मस्तिष्क के लिए बहुत ग्रहणशील होती है। पाँच वर्ष तक की अवस्था मस्तिष्क के लिए जो है वो बहुत ही ग्रहणशील होती है, ठीक है, यानी कि कह सकते हैं ग्रहण करना मतलब कि अपने अंदर समाहित करना, फॉलो करना। ब्रिजेस के अनुसार दो वर्ष तक की उम्र तक बालक, दो वर्ष तक की उम्र तक बालक में लगभग सभी संवेगों का विकास हो जाता है। संवेग कहने का मतलब है इमोशन, ठीक है। दो वर्ष तक की उम्र तक बालक में लगभग सभी संवेगों, सभी इमोशन का जो है वो विकास हो जाता है। ये आपका ब्रिजेस के अनुसार था, ठीक है, ब्रिजेस का कहना। नेक्स्ट है आपका एडलर के अनुसार। एडलर का क्या कहना है दोस्तों, शिशु के जन्म के कुछ समय बाद ही यह निश्चित किया जा सकता है कि भविष्य में उसका स्थान क्या है। शिशु के जन्म के कुछ समय बाद ही यह निश्चित किया जा सकता है कि भविष्य में उसका स्थान क्या है। ये आपका डेफिनेशन जो है वो एडलर के अनुसार दिया गया था, ठीक है। तो आपका यहाँ पे ये चीज़ याद करना ही करना है। एक, दो, तीन, चार, पाँच, उसके बाद यहाँ पे आपका छः, तो छः पॉइंट आपको यहाँ पे छः विद्वानों का नाम और इसके द्वारा क्या परिभाषा दिया गया है ये चीज़ आपको यहाँ पे मैंडेटरी है, याद कर लेना है, ठीक है। अब देखिए, अब हम लोग जानते हैं शैशवावस्था में शारीरिक विकास, ठीक है। शैशवावस्था में शारीरिक विकास के बारे में जानते हैं कि शैशवावस्था जो होता है, शिशु का जो अवस्था होता है उसमें आपका शारीरिक विकास क्या-क्या होता है, ठीक है। इस अवस्था में शारीरिक विकास तीव्रता से होती है, यानी कि कह सकते हैं तीव्रता, जल्दी जल्दी, ठीक है, होती है, जिसमें निम्न शारीरिक परिवर्तन दृष्टिगत होते हैं, यानी कि निम्न शारीरिक परिवर्तन जो है वो दिखाई देते हैं। जैसे कि भार, जन्म के समय शिशु का औसत भार, ठीक है, ये आपका कह सकते हैं पॉइंट हो गया भार। भार के बारे में आपका क्या यहाँ पे विकास है, तो देखिए वजन के बारे में बात करें तो जन्म के समय शिशु का औसत जो भार होता है वो आपका 3600 ग्राम कह सकते हैं या फिर तीन किलो 600 ग्राम। बालक का लगभग 7.15 पौंड ठीक है, या फिर क्या इसको किलोग्राम में बदले तो आपका 3.6 किलोग्राम। या बालिका का अगर बात करें तो पौंड में 7.13 पौंड, या फिर इसको केजी में बदले तो 3.4 किलोग्राम होता है। ठीक है, तो आपको यहाँ पे केजी से याद कर लेना है कि जन्म के समय शिशु का जो औसत भार होता है वो आपका बालक का 3.6 किलो और बालिका का 3.4, यानी कि 200 ग्राम बालिका का जो है वो कम होता है। तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट पॉइंट है आपका माँ के गर्भ यानी कि आंतरिक वातावरण एवं माँ के गर्भ के बाहर यानी कि बाह्य वातावरण में अंतर होने के कारण नवजात शिशु का वजन जन्म के पहले सप्ताह में घटता है। पूछा जा सकता है कि नवजात शिशु का वजन जो है वो जन्म के पहले सप्ताह में घटता है या फिर बढ़ता है, तो आपका घटता है। क्यों घटता है? क्योंकि आंतरिक वातावरण और बाह्य वातावरण में अंतर होने के कारण। नेक्स्ट चीज आपको ध्यान में रखना है शारीरिक विकास में कि दो सप्ताह बाद शिशु का वजन पुनः बढ़ने लगता है। छः माह में शिशु का वजन दोगुना हो जाता है। एक वर्ष में शिशु का वजन लगभग तीन गुना यानी कि 9.5 किलोग्राम या फिर साढ़े नौ किलोग्राम आप कह सकते हो। इसके बाद शिशु का वजन आधा पौंड प्रति माह के हिसाब से बढ़ता है और पाँच वर्षों की समाप्ति पर शिशु का वजन अड़तीस से तैंतालीस पौंड यानी कि 18 किलोग्राम हो जाता है। शैशवावस्था में लड़कों का भार लड़कियों की अपेक्षा अधिक होती है। शैशवावस्था में लड़कों का भार जो है वो लड़कियों की अपेक्षा में अधिक होती है। अब लंबाई के बारे में जानते हैं, ठीक है, हम लोगों ने जाना भार के बारे में, अब लंबाई के बारे में देखिए। जन्म के साथ शिशु की लंबाई बावन पॉइंट पाँच सेंटीमीटर या फिर 19 या 20 इंच, अगर इंच में बात करें तो 19 या बीस, 20 इंच और यहाँ पे सेंटीमीटर में बात करें तो बावन पॉइंट फाइव सेंटीमीटर। शैशवावस्था में बालकों की लंबाई 20.5 तथा बालकों को यहाँ पे बालिकाओं हो जाएगा, बालिकाओं की लंबाई 20.3 इंच होती है, ठीक है। शैशवावस्था में बालकों की लंबाई 20.5 इंच तथा बालिकाओं की लंबाई 20.3 इंच होती है। शैशवावस्था में लड़कों की लंबाई लड़कियों की अपेक्षा अधिक होती है। शैशवावस्था के अंत में लंबाई दोगुनी हो जाती है। अब सिर और मस्तिष्क के बारे में तो देखिए, शैशवावस्था में सिर और मस्तिष्क में क्या-क्या विकास होती है। तो भ्रूणावस्था में विकास सिर से पैरों की ओर यानी कि मस्त कोधमुखी होता है, ठीक है, यानी कि वैसा विकास जो सिर से पैरों की ओर होता है उसे हम लोग मस्त कोधमुखी कहते हैं। तो भ्रूणावस्था में विकास सिर से पैरों की ओर होता है, अतः नवजात शिशु का सिर उसके हाथ पैरों की अपेक्षा अधिक बड़ा होता है, ठीक है। नवजात शिशु का जो सिर होता है, माथा होता है, उसके हाथ पैरों की अपेक्षा अधिक बड़ा होता है और ये चीज़ आपने जो है वो देखा होगा।
शिशु के मस्तिष्क का भार साढ़े तीन सौ ग्राम होता है, दो वर्ष के अंत तक दो गुना हो जाता है, ठीक है। साढ़े तीन सौ ग्राम जो है वो शिशु के मस्तिष्क का भार होता है। दांत के बारे में जानते हैं कि दांत में क्या-क्या विकास होता है। तो देखिए, शिशु में दांत बनने की प्रक्रिया गर्भावस्था जन्म से पूर्व पांचवें माह के समय से प्रारंभ हो जाती है, लेकिन जन्म के समय शिशु के दांत नहीं होते। जन्म के पाँच से छः महीने बाद से बालक के अस्थायी दूध के दांत निकलना प्रारंभ हो जाते हैं। सबसे पहले नीचे के अगले दांत निकलते हैं। एक वर्ष की आयु में आठ अस्थायी यानी कि टेम्परेरी दांत निकलते हैं जो कि बाद में टूट जाते हैं तथा चार वर्षों तक बच्चे के सभी अस्थायी दांत आ जाते हैं जिनकी संख्या बीस होती है। तो बालकों में या फिर कह सकते हैं शिशुओं में अस्थायी दांतों की संख्या आपका बीस होती है, ठीक है। और एक वर्ष की आयु में आठ अस्थायी दांत आते हैं। कितने अस्थायी दांत आते हैं एक वर्ष की आयु में? तो आठ। अब मांसपेशियां के बारे में, तो मांसपेशियां जन्म के समय मांसपेशियों का भार शरीर का तेईस प्रतिशत होता है। जन्म के समय मांसपेशियों का भार जो है वो शरीर का तेईस प्रतिशत होता है। हृदय की धड़कन के बारे में, ठीक है, धड़कन के बारे में जानते हैं कि इसमें क्या-क्या परिवर्तन होता है। तो नवजात शिशु का हृदय छोटा होता है और धमनियां, आर्टरी जिसको इंग्लिश में कहा जाता है दोस्तों, ठीक है, नवजात शिशु का हृदय छोटा होता है और धमनियां अपेक्षाकृत बड़ी होती है। हृदय छोटा होने पर रक्त को जल्दी जल्दी पंप करना पड़ता है, जिसके कारण नाड़ी की गति अधिक होती है। आयु बढ़ने के साथ साथ हृदय के आकार में वृद्धि होती है और रक्तचाप बढ़ने लगता है तथा नाड़ी की गति कम होने लगती है। प्रथम माह में शिशु के हृदय की धड़कन 140 प्रति मिनट, मिनट, ठीक है, एक मिनट में 140 बार, या फिर कह सकते हैं कि 130 से लेकर 150 के बीच में होता है। एवं छः वर्ष के छः वर्षों में हृदय की धड़कन 100 प्रति मीटर, अ, मिनट होती है, ठीक है, 100 बार पर मिनट, एक मिनट में 100 बार आपका छः वर्ष की आयु में। और यहाँ पे आपका हो गया प्रथम माह में शिशु के हृदय की धड़कन आपका एक मिनट में 140 बार। तो ये चीज़ें आपको यहाँ पे थोड़ा सा ध्यान रखना है। अब हम लोग देखते हैं हड्डियाँ के बारे में कि हड्डियों में कौन-कौन सी विकास होती है, किस तरह से जो है वो यहाँ पे विकास होती है। तो जन्म के समय शिशु के शरीर में 270 हड्डियाँ होती हैं। हड्डियों के जोड़ने को अस्थिकरण कहते हैं। हड्डियों को जोड़ने को, हड्डियों के जोड़ने को क्या कहा जाता है? अस्थिकरण, जो सर्वाधिक पूर्व शैशवावस्था यानी कि जीरो से दो वर्ष में होता है। और हड्डियों के मजबूत होने को दृढ़ीकरण कहते हैं, जो सर्वाधिक उत्तर बाल्यावस्था यानी कि 10 से 12 वर्ष में होता है। तो दो चीज़ आपको यहाँ पे ध्यान में रखना है कि जन्म के समय शिशु के शरीर में 270 हड्डियाँ होती है।
हड्डियों को जोड़ने को अस्थिकरण कहा जाता है और हड्डियों के मजबूत होने को दृढ़ीकरण कहा जाता है। अस्थिकरण कब होता है दोस्तों? तो शैशवावस्था यानी कि जीरो से दो वर्ष में होता है, पूर्व शैशवावस्था में होता है जीरो से दो वर्ष। और दृढ़ीकरण कब होता है? तो उत्तर बाल्यावस्था यानी कि दस से बारह वर्ष में। ये आपको यहाँ पे ध्यान में रखना है। अब नवजात शिशु की अवस्थाएं, तो नवजात शिशु की अवस्थाएं को तीन भागों में बांटा जाता है। एक मोरो अवस्था, दूसरा रूटिंग अवस्था और तीसरा बेबिनसकी अवस्था। तो इनका नाम आपको पता होना चाहिए कि नवजात शिशु की कितनी अवस्थाएं हैं, तो तीन अवस्थाएं, मोरो अवस्था, रूटिंग अवस्था और बेबिनसकी अवस्था। नवजात शिशु के आगे कोई भी वस्तु लाने पर वह हाथ पैरों से उस वस्तु को पकड़ने की कोशिश करता है, इस क्रिया को मोरो कहते हैं। इंपॉर्टेंट पॉइंट है आपका, ध्यान में रखना है कि जब नवजात शिशु के आगे कोई भी वस्तु लाने पर वह हाथ पैरों से उस वस्तु को पकड़ने की कोशिश करता है तो इस क्रिया को क्या कहते हैं? तो मोरो कहते हैं, ठीक है, मोरो। अब रूटिंग अवस्था क्या है? तो नवजात शिशु के गाल को छूने पर वह अपना मुंह खोलता है, इस क्रिया को रूटिंग कहते हैं, ठीक है। नवजात शिशु के गाल को छूने पर वह अपना मुंह खोलता है, इस क्रिया को रूटिंग कहते हैं। बेबिनसकी अवस्था क्या है? तो नवजात शिशु के पैर के तलवे को हाथ लगाने या ठोकने पर उंगलियों को आगे की ओर मोड़ता है, इस अवस्था को बेबिनसकी कहते हैं, ठीक है। तो ये सब चीज़ें इंपॉर्टेंट थी, मोस्ट इंपॉर्टेंट थी, आपको ये चीज़ याद कर लेना है कि किस चीज़ को कौन सी अवस्था कहते हैं। दोस्तों अब हम लोग देखते हैं कि शैशवावस्था में मानसिक विकास क्या होता है। तो देखिए सबसे पहले इसके बारे में आपको सोरेनसन का कहना था कि जैसे जैसे शिशु प्रतिदिन, प्रति माह, प्रतिवर्ष बढ़ता जाता है वैसे वैसे उसकी शक्तियों में परिवर्तन होता जाता है, ठीक है। तो ये स्टेटमेंट आपको एज it is याद कर लेना है, इंपॉर्टेंट है। अब देखिए जैसा कि आपको मैंने स्टार्टिंग में भी बताया था कि शैशवावस्था के जो समय काल होता है वो आपका जन्म से लेकर छः वर्ष तक होता है, यानी कि जीरो से लेकर छः वर्ष। तो इसके बीच में आपका क्या-क्या मानसिक विकास होता है इसके बारे में यहाँ पे हम लोग देखेंगे। तो देखिए जन्म व प्रथम सप्ताह, जीरो से लेकर आप कह सकते हैं कि फर्स्ट वीक तक, पहले सप्ताह तक क्या होता है कि देखिए जन्म शिशु का मस्तिष्क कोरे कागज के समान होता है जिस पर अनुभव लिखता है। इस अवस्था में शिशु रोना, चौंकना जैसी मानसिक क्रियाएं करता है। तो आपका जन्म से लेकर प्रथम सप्ताह तक कौन सा मानसिक विकास हुआ? बालक जो है वो शिशु रोना, चौंकना जैसी मानसिक क्रियाएं करता है। और ये जो स्टेटमेंट है वो आपको ध्यान में रखना है कि नवजात शिशु का मस्तिष्क कोरे कागज के समान होता है जिस पर वह अनुभव लिखता है। तो ये स्टेटमेंट किसका है? जॉन लॉक के अनुसार, ठीक है। अब देखिए दूसरा सप्ताह में कौन सा मानसिक विकास होता है? तो दूसरा सप्ताह में जो बालक है, जो शिशु है, कह सकते हैं शिशु, ठीक है, तो प्रकाश व बड़े आकार की वस्तु को ध्यान से देखता है। दूसरा माह में क्या होता है कि शिशु जो है वो ध्वनियों को पहचानने लगता है।
तीसरा महीना में क्या होता है कि शिशु जो है वो माता को पहचानने लगता है, अपनी माता को पहचानने लगता है। छठा महीना में क्या होता है, प्रेम व क्रोध के भाव को समझ लेता है तथा आवाज का अनुकरण करने लगता है। पहला वर्ष में आपका क्या होता है कि शिशु जो है वो कुछ शब्द बोलने लगता है, बोलता है। दूसरा वर्ष में शब्द भंडार में 100-200 शब्द छोटे वाक्य बना लेता है, ठीक है, यानी कि छोटे-छोटे शब्द जो है वो छोटे-छोटे वाक्य बनाना सीख जाता है। तीसरा वर्ष में आपका अपना नाम बता देता है तथा सीधी व लंबी रेखा अनुकरण द्वारा खींच लेता है। पांचवा वर्ष में क्या होता है कि शिशु जो है वो जटिल वाक्य बोलता है, रंगों में अंतर कर लेता है और अपना नाम जो है वो लिख लेता है। तो ये आपका मानसिक परिवर्तन था या फिर मानसिक विकास कह लीजिए, ये आपका जो है वो अवस्था के अकॉर्डिंग मानसिक विकास था, ठीक है। तो दोस्तों अब हम लोग जानते हैं शैशवावस्था में सामाजिक विकास के बारे में कि शैशवावस्था में सामाजिक विकास जो है वो किस तरह से होता है, ठीक है। हम लोगों ने देखा कि शैशवावस्था में शारीरिक विकास के बारे में जान लिया, शैशवावस्था के मानसिक विकास के बारे में जान लिया। अब हम लोग तीसरा विकास यानी कि सामाजिक विकास के बारे में जानते हैं। तो प्रारंभ में बालक की देखरेख माँ के द्वारा होती है। उस समय माँ ही उसका समाज होता है। शिशु जन्म से दो वर्ष तक की अवस्था तक स्वार्थी व स्वकेंद्रित होता है। छह वर्ष की आयु तक वह सामूहिक सामूहिक खेलों में भाग लेने लगता है। अब देखिए इसके ऊपर एक विद्वान है क्रो एंड क्रो, इन्होंने अपना मत दिया, अपना जो है वो डिफिनेशन रखा कि जन्म के समय शिशु ना तो सामाजिक प्राणी होता है और ना असामाजिक प्राणी होता है, वह इस स्थिति में अधिक समय तक नहीं रह पाता। तो ये स्टेटमेंट आपको एज it is याद कर लेना है, ठीक है। और किसका कथन है, क्रो एंड क्रो के अनुसार। अब देखिए आपको फिर से बता दे रहे हैं कि शैशवावस्था की जो अवधि होती है वो आपका होता है जीरो से छः वर्ष कह लीजिए, या फिर जन्म से लेकर छः वर्ष। तो अब इसके अंदर जितने भी उम्र आते हैं, जितने महीने आते हैं, उसमें कौन-कौन से सामाजिक विकास होती है इसके बारे में देखते हैं। जैसे कि पहला जो महीना होता है उसमें कौन सा सामाजिक परिवर्तन आता है, सामाजिक विकास आता है। तो सामान्य व मानव आवाज में अंतर नहीं कर पाता, यानी कि शिशु जो है वो सामान्य या मानव आवाज में अंतर नहीं कर पाता, तथा बालक चूसने जैसे गतिविधि से घर में वयस्क लोगों की क्रियाओं का प्रत्युत्तर देने लगता है। ये आपका पहला माह में हुआ। दूसरा माह में मानव आवाज पहचान कर, यानी कि शिशु जो है वो मानव आवाज पहचान कर अन्य ध्वनियों में अंतर करने लगता है एवं दूसरों को देखकर मुस्कुराता है। तो ये आपका सामाजिक विकास हुआ, और ये विकास आपका कब होता है, दूसरा माह में। तीसरा माह में माँ की आवाज़ पहचानने लगता है, शिशु जो है वो माँ की आवाज़ पहचानने लगता है। चौथा माह में बालक आत्मीयता के आधार पर अपनी माँ को पहचानना प्रारंभ करता है, बातें करने पर रोना बंद कर देता है एवं अपने आप को उठाने के लिए बाहें फैलाने लगता है। तो ये जो विकास है वो आपका चौथा महीना में होता है।
पांचवा महीना में बालक क्रोधपूर्ण ध्वनि एवं मित्रत्व ध्वनियों में अंतर करना प्रारंभ कर देता है। क्रोधपूर्ण ध्वनि या मधुर ध्वनि कह सकते हैं, अंतर जो है वो करना प्रारंभ कर देता है, शुरू कर देता है एवं क्रोध व प्रेम का भाव प्रकट करने लगता है। तो ये आपका कब होता है? पांचवा महीना में। छठा महीना में क्या होता है कि अपने लोगों को पहचानने लगता है, वह पराये से डरने लगता है। तो ये कब होता है आपका दोस्तों? शिशु जो है वो अपने लोगों को पहचानने लगता है और पराये से डरने लगता है, तो ये आपका छठा महीना में होता है। उसके बाद आठवां महीना में होता है बालक अपने घर के वयस्क सदस्यों की आवाज़ का अनुकरण करने लगता है एवं शब्दों का अनुकरण करने लगता है। तो ये आपका आठवां माह में परिवर्तन हुआ, ठीक है, सामाजिक परिवर्तन। और ये सब जो है वो आपका सामाजिक परिवर्तन के अंतर्गत आता है। अब एक से दो वर्ष, तो एक से दो वर्ष के मध्य में क्या होता है, पारिवारिक कार्यों में रुचि लेने लगता है। तीन वर्ष में समूह में खेलने से, खिलौने से खेलने लगता है, ठीक है, अपने से छोटे बच्चे कह सकते हैं या फिर अपने जो एज के बच्चे हैं उनके साथ जो है खिलौने के साथ खेलने लगता है। पांचवा वर्ष में क्या होता है, समूह के सदस्यों से गहरे संबंध बना लेता है। समूह के सदस्यों से जो है वो दोस्तों गहरे संबंध बना लेता है बालक। अब हम लोग देखते हैं शैशवावस्था में संवेगात्मक विकास, ठीक है। तीन विकास के बारे में हम लोगों ने जाना, ये हमारा लास्ट है शैशवावस्था के बारे में। शैशवावस्था में संवेगात्मक विकास, संवेग का मतलब होता है इमोशन, ठीक है, इमोशन का जो विकास होता है। तो शिशु अपने परिवार के बड़े सदस्यों से संवेगात्मक व्यवहार का अनुकरण करता है, इसीलिए उसे उन सभी बातों से डर लगता है जिनसे परिवार लोगों को डर लगता है। जोन्स के अनुसार दो वर्ष के शिशु को सांप से डर नहीं लगता क्योंकि उसमें भय का विकास नहीं हुआ होता है। तीन वर्ष की आयु में वह अकेले रहने, पशुओं से तथा अंधेरे से डरने लगता है। तो ये स्टेटमेंट आपको एज it is याद कर लेना है। दो वर्ष के शिशु को सांप से डर नहीं लगता क्योंकि उसमें भय का विकास नहीं होता, लेकिन तीन वर्ष की आयु में वह अकेले रहने, पशुओं से तथा अंधेरे से डरने लगता है। ये आपका जॉन्स का कहना था। अब शिशु निम्न, निम्न प्रकार से संवेगात्मक व्यवहार दर्शाता है, जैसे कि जन्म लेते ही शिशु क्रंदन रोना करता है, ठीक है, रोना स्टार्ट कर देता है जन्म लेने से जो है वो लेते ही बालक जो है वो शिशु कह सकते हैं, रोना स्टार्ट कर देता है। शिशु के संवेगात्मक व्यवहार में अस्थिरता होती है। रोते हुए शिशु को तुरंत खिलौना देकर हंसाया जा सकता है। शिशु के संवेग अस्पष्टता से अस्पष्टता की ओर बढ़ते हैं। सर्वप्रथम रोकर नाराजगी प्रकट करता है, बड़ा होने पर रूठकर बात न कर, क्रोध कर अप्रसन्नता यानी कि अपना दुख प्रकट करता है। अब तीसरा है आपका, तीसरे वर्ष में मित्रों में प्रति स्नेह का संवेग विकसित हो जाता है। और चौथा है आपका आखिरी पॉइंट कह सकते हैं कि कठोर दंड व कड़े अनुशासन से शिशु में संवेगों का संतुलन बिगड़ जाता है, ठीक है। शिशु में जो है वो संवेगों का संतुलन जो है वो बिगड़ जाता है। कैसे बिगड़ता है? कठोर दंड व कड़े अनुशासन से। तो दोस्तों ये था आपका शैशवावस्था में संवेगात्मक विकास के बारे में। और इस क्लास में इतना ही, ठीक है। इस क्लास में हम लोगों ने क्या-क्या पढ़ा एक बार फिर से आप लोग रिवाइज कर लीजिएगा। ये क्लास थोड़ा सा लंबा हो गया है, ठीक है। सबसे पहले गर्भावस्था एवं तीन, इसके तीन चरण के बारे में जान लिया। उसके बाद हम लोगों ने शैशवावस्था तथा इसके चार विकास के बारे में जाना। तो दोस्तों I hope कि आपको सभी बातें समझ में आई होगी। जो जो चीज़ें हम आपको बताए हैं उसको नोट डाउन कर लीजिएगा और इसका Pdf आपको टेलीग्राम चैनल में मिल जाएगा, वहां से आप लोग डाउनलोड कर लीजिएगा। और आपने से जो है वो खुद से खुद आपको पढ़ना है, ये वाला रिवाइज करते रहना है, तभी आपको ये सब चीज़ें याद होगी। तो I hope कि क्लास आपको पसंद आया होगा। वीडियो अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और डेली क्लास देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि यहाँ पे अब डेली जो है वो कंटिन्यू एग्जाम तक सभी सब्जेक्ट्स का क्लास रेगुलर अपलोड किया जा रहा है। तो आप लोग जो ज्वाइन हो सकते हैं, नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्लास में।